नमस्कार प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel BEERU ACADEMY पर। सभी को गुड मॉर्निंग, वंदे मातरम, जय हिंद। डिया आज एक बहुत बड़ी अपडेट आई है प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए। क्या आखिर इक्यावन हजार जो शिक्षक भर्ती है उस पर जल्द ही सरकार जो है मुहर लगा सकती है, क्योंकि प्राथमिक शिक्षक भर्ती की उम्मीद जग चुकी है, उसके कई कारण हैं। आज हम डिस्कस करेंगे प्राथमिक शिक्षक भर्ती में। अगर आप भी प्राथमिक शिक्षक भर्ती का वेट कर रहे थे तो वीडियो आपके लिए यहाँ तक जरूर बने रहिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। डियर, जैसा कि आपको दिखाते हैं कि एक लाख से अधिक जो दावेदार थे उनका खत्म होगा पाँच साल का इंतजार। ये बेसिक शिक्षा विभाग ने जो शासन को परिषदीय शिक्षकों की जो पदोन्नति है उसका प्रस्ताव भेज दिया है। मैं आपको बता दूं, जो अभी तक प्राथमिक लेवल पर टीचर थे उनका प्रमोशन जो है वो जूनियर में होता था, लेकिन उसके लिए एक बांड लगा दिया गया था कि जूनियर में अब उसी टीचर का प्रमोशन होगा जो जूनियर का टीईटी पास हो। लेकिन जो पुराने टीचर थे चालीस पैंतालीस साल वाले, उन्होंने हाईकोर्ट में रिट लगाई कि महोदय अब हम चालीस पैंतालीस साल की उम्र में टीईटी कैसे पास कर पाएंगे। तो उसके खिलाफ में स्टे कर दिया हाईकोर्ट ने, यानी कि उन्होंने कह दिया कि ठीक है अब ये नहीं कर पाएंगे इसलिए इनको प्रमोशन दिया जाए। तो शिक्षकों की जैसे ही ये पदोन्नति होगी डियर जूनियर्स में, तो कहीं ना कहीं प्राथमिक में और ज़्यादा पद खाली हो जाएंगे। तो ये एक जो है आप कह सकते हैं कि शिक्षकों की उच्च प्राथमिक में आप देख रहे हैं चौवालीस हज़ार नौ सौ पाँच और लगभग इकतीस हज़ार से ज़्यादा प्रधानाध्यापक के पद रिक्त हैं और शिक्षकों की पदोन्नति के लिए बीस हज़ार से अधिक पद खाली हैं। तो जैसे ही ये तीस, बीस, पचास, इक्यावन हज़ार पद और ज़्यादा एक्स्ट्रा हो जाएंगे कहाँ पर, प्राथमिक विद्यालयों में, तो कहीं ना कहीं ये विजय किरण आनंद जी ने छब्बीस जुलाई को प्रस्ताव शासन को भेज दिया है और जो है इस पर अब कहीं ना कहीं जो ट्रांसफर है वो जूनियर में करने का कार्य शुरू कर दिया जाएगा। तो इसको देखते हुए प्राथमिक में जो पद रिक्त हो जाएंगे उनकी संख्या और बढ़ेगी। तो कहीं ना कहीं अब प्राथमिक में इक्यावन हज़ार शिक्षक भर्ती देने की बात जो है वो सुगबुगाहट होने लगी है। लेकिन मैं आपको बता दूं, कहीं ना कहीं प्राथमिक के लिए, ये शिक्षक भर्ती के लिए ये सब छोटे छोटे जो कील हैं ये अब गड़ने शुरू हो गए हैं। तो प्राथमिक शिक्षक भर्ती आज नहीं तो कल सरकार को देनी पड़ेगी, क्योंकि जैसे ही ये प्रमोशन होगा तो अभी ऐसी ही बदहाल स्थिति है प्राथमिक विद्यालयों की, और प्रमोशन होने के बाद जो है वो प्राथमिक विद्यालयों की और स्थिति जो है बदहाल हो जाएगी। इसलिए प्राथमिक में शिक्षक भर्ती शासन को जल्द से जल्द करनी पड़ेगी। अपडेट वीडियो था, कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आप अपनी राय हमें भेज सकते हैं, आपकी क्या राय है इनके बारे में। Thank you, फिर मिलेंगे आपसे जल्द ही एक और अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat. Thanks for watching my video, love you guys.